Hello everyone, I am Priyanka Gore, Welcome back to my channel Learning with Pace, आज से हम लोग 9th क्लास की हिस्टरी शुरू कर रहे हैं, the first chapter is the French Revolution, सबसे पहले इस टाइटल को समझने की कोशिश करते हैं, जो ये word है French, इसका मतलब क्या है? देखिए, अगर हम इंडिया में रहने वाले लोगों की बात करें, तो हम उनको भारतिय कहेंगे, इंडियन कहेंगे, तो उसी तरीके से जो फ्रांस में रहने वाले लोगों को आप क्या कहेंगे? जिस तरीके से हम इंडियन हैं, वो फ्रेंच पीपल है, इन्होंने एक revolution शुरू करा था, revolution का मतलब क्या होता है? जब बहुत सारे लोग इकठे मिलकर कुछ पॉलिटिकल चेंज कर दें, किस तरीके का चेंज? पॉलिटिकल चेंज करें, और वो जो पॉलिटिकल चेंज है, वो एकदम सडन हो जाए, मतलब दो या तीन दिन में, या मैक्सिमम चार या पांच दिन में, ठीक है? उसे revolution कहा जाता है, इसका हिंदी में मतलब होता है क्रान्ती, French Revolution बहुत बड़ा revolution था, अब ये जो revolution है, इसके बहुत सारे reasons है, French Revolution का main reason है, economic reason, ठीक है? क्योंकि लोगों पर heavy taxes लगा दिये गए थे, जिससे लोगों के अंदर एक आक्रोश, एक गुस्सा पैदा हो गया था, तो revolution का main reason है न, वो है oppression, जब common लोग oppressed feel करते हैं, किस से? गवर्मेंट से, और ये oppression किसी भी तरीके का हो सकता है, चाहे वो political oppression हो, या फिर social oppression हो, या फिर economic oppression हो, ठीक है? किसी भी तरीके का oppression जब common people feel करते हैं, तो वो government के against, revolt करते हैं, जिसे revolution कहा जाता है, fine, I hope आपको ये title का मतलब समझ में आ गया होगा, अब question एक ये आता है, हम तो हैं इंडिया के लोग, तो हम इंडियन revolution क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, French revolution क्यों पढ़ रहे हैं? reason ये है, कि सबसे पहले जो सबसे बड़ा revolution हुआ था, वो French revolution हुआ था, जिससे पूरा देश हिल गया था, और इसके बाद American revolution हुआ, American revolution के बाद इंडिया में हमें revolution देखने को मिलता है, तो कहने का मतलब है, जो भी revolution other countries में हुए, उन्होंने inspiration कहां से ली, French revolution से ली थी, इसी लिए इस revolution को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, चलिए हमारा chapter शुरू करते हैं, सबसे पहले यहां पर NCRT में हमें introduction पार्ट दिया हुआ है, main story हम आगे पढ़ेंगे, पहले introduction पढ़ते हैं और फिर जब chapter खतम हो जाएगा, तब हम chapter को story की form में sum up कर लेंगे, right, तो NCRT में जिस तरीके से दिया हुआ है, उसी तरीके से हम पढ़ते हुए चलेंगे, चलिए, first line है, on the morning of 14th July 1789, the city of Paris was in state of alarm, तो यहाँ पर जो यह 14th July 1789, यह date and year दिया है, यह आपको याद रखना ही रखना है, important है, तो 14th July 1789 की सुभ, city of Paris, Paris शहर में एक alarm की state देखने को मिलती है, पैरिस क्या है, यह France की capital है, और पैरिस शहर में एक हमें state of alarm देखने को मिलता है, state of alarm का मतलब क्या है, मैं यहाँ पर बार बार color इसलिए change कर रही हूँ, ताकि आपको contrast में color दिखते रहें, state of alarm का मतलब होता है, emergency, या फिर जब कोई शहर danger में हो, तो इस phrase को use किया जाता है, कौन से phrase को, state of alarm को, तो जो पैरिस शहर है, इसमें एक emergency देखने को मिलती है, एक turmoil देखने को मिलता है, एक disturbance देखने को मिलती है, या एक turbulence देखने को मिलता है, जिसे हम ये कह सकते कि पूरे शहर में हमें एक खत्रा मडराता हुआ दिखता है, हुआ क्या था, उसके पीछे की story ये है, The king had commanded troops to move into the city, troops का मतलब क्या होता है, जो राजा की सेना होती है, जो सैनिक होते हैं, या जो फोज होती है, ठीक है, तो फ्रांस के जो king थे, king का नाम क्या था, फ्रांस के king का नाम था, Louis 16, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे, Louis 16 जो थे, इन्होंने अपनी troops को, मतलब अपने सैनिको को command किया to move into the city, कि शहर में जाकर देख के आओ, कि लोगों की क्या स्थिती है, लोग किस तरीके से रह रही हैं, तो शहर की condition पता करने के लिए, king ने अपनी troops को शहर में बेजा था, लेकिन जैसे ही, king की troops शहर में आती है, कुछ तरीके के rumors लोगों के बीच में आ जाते हैं, rumors का मतलब क्या ह होता है, अफवा, तो कुछ तरीके की अफवा लोगों के बीच में फैल जाती है, अफवा किस तरीके की फैलती है, देखते हैं, rumors spread that he would soon order the army to open fire upon the citizens, तो अफवा फैलती है, कि जो राजा है, इन्होंने अपनी troops को इसी लिए भेजा है, ताकि शहर के लोगों पर ये open fire करवा सके या open fire कर सके, open fire का मतलब क्या है, अगर मैं इसको layman language में समझाओं, तो open fire का मतलब है कि जो भी गली, मोहले में दिखे, outdoor area में दिखे, उन नागरी को गोली से उडा दो, उनको मार दो, उन पर फटा-फट से, मतलब जो भी दिखे, उनको headshot कर दो, तो इसका मतलब होता है open fire, तो लोगों के बीच में अफवा तब फैली, जब किंग ने अपनी troops को शहर में भेजा, अफवा ये फैल गई कि ये जो सैनिक है, ये हमारी तरफ इसलिए आ रहे हैं, क्योंकि किंग ने इनको command किया है कि लोगों को open fire करो, मतलब जो भी दिखे, उन पर गोली मार दो, इ इसलिए इसी डर में अब citizens जो थे, अब उनको भी अपना बचाव करना था, क्योंकि हाला कि ये rumors थे, ये भी याद रखना, जो king है, उन्होंने open fire की वजह से नहीं भेजा था अपनी troops को, बलकि उन्होंने इसलिए भेजा था troops को कि शहर की condition पता कर लें, लेकिन अब अफव का परिणाम भी कैसा होता है, कितनी बुरी तरीके से लोगों में अफरात अफरी मत जाती है, तो उसी वजह से अब लोगों को लगा कि उनको भी अपनी जान बचानी चाहिए, उपर से सभी लोग, Louis 16 से वैसे ही इतने खफा थे, reason है, उनकी हम बात करेंगे, सबसे बड़ा reason है tax, हाला कि इसके बारे में हम आगे detail में पढ़ेंगे, अभी सिर्फ इतना ही जानो, क्योंकि हम introduction पार्ट कर रहे हैं, अभी सिर्फ इतना ही जानो कि जो citizens थे, वो Louis 16 से इसलिए खफा थे, क्योंकि Louis 16 ने लोगों पर भर भर के tax लगाए हुए थे, right, तो बहुत सारे लोग, लगबग, 7000 men and women, ये सबी gathered हो गए थे, कहां पर, town hall में, town hall is a place, जहां पर 7000 men and women gather हो गए थे, तो 7000 में आदमी बे थे, औरते भी थी, and decided to form a people's militia, ये क्या है, militia, militia का मतलब क्या होता है, लोगों ने अब ये decide किया, कितने लोगों ने, जो ये 7000 men and women थे, इन्हों ने ये decide किया, कि अब अपने ही बीच में एक militia form करेंगे, मतलब एक troop तयार करेंगे, एक scenic तयार करेंगे, अपने ही बीच में, क्योंकि इनको भी अपनी जान बचानी थी, इन troops से, तो इन लोगो ने अपनी एक मलीशा तयार की, मतलब अपनी एक टोली, फोज की तयार कर ली, they broke into numbers of government buildings in search of arms, अब इन लोगों ने अपनी एक मलीशा, अपनी एक फोज तो तयार कर ली थी, लेकिन अब इनके पास arms नहीं थे, arms का मतलब क्या होता है, हतियार, weapons, bomb, gun, ये सब चीज़े क्या हो तो इन लोगों के पास अब इस फोज से लड़ने के लिए हतियार नहीं थे, तो इनोंने क्या किया, they broke into number of government buildings, इनोंने बहुत सारी government buildings को तोड़ डाला in search of arms, weapons की खोज में, ठीक है, चलिए, next paragraph देखते है, Finally, a group of several hundred people marched towards the eastern part of the city and stormed the fortress prison named the Bastille तो बहुत सारे जो लोग थे, लगबग, hundreds of people वो शहर के eastern part की तरफ चले गए थे, क्योंकि सभी लोग arms को ढूनने में लगे हुए थे, सभी लोगों को हतियार चाहिए थे, तो लोग यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ गूम रहे थे, arms की search में, तो उन में से, उस भीड में से, 7000 men and women की भीड में से, कुछ लोग eastern part की तरफ चले गए, अब eastern part की तरफ चले गए, तो वहाँ पर क्या था, वहाँ पर थी एक jail, जिसका नाम है Bastille, ठीक है, जेल का नाम था Bastille यह एक fortress prison थी, fortress का मतलब क्या है, एक पुराना किला, जिसे king ने prison बना रखा था, एक jail बना रखी थी, जिसका नाम था Bastille, where they hoped to find hoarded ammunition, जहाँ पर लोगों को यह लगा, कि हमें Bastille में तो जरूर कोई ना कोई हतियार देखने को मिलेगा, hoarded का मतलब क्या होता है, hoarded का मतलब होता है, एक भंडार, एक collection या store, जैसे कि देखिए हमारे यहाँ, जो गेहूं हैं, वो कहीं अगर रखे जाएंगे, तो उस जगे को hoarded कहा जाएगा ना, मतलब जो गेहूं है, उनका भंडार, एक जंगे पर उनका खजाना रखा हुआ है तो ऐसे ही, hoarded का मतलब होता है, collect या store, ammunition का मतलब होता है, हतियार, हतियार के कोई भी form, चाहे तो वो bullet हो, bomb हो, gun हो, है ना, गोला बारूद हो, उसे ammunition कहा जाता है, तो लोग eastern part की तरफ इसलिए आये थे, क्योंकि उन्हें था कि बैस्टील में इनको जरूर hoarded ammunition मिलेंगे, मतल In the armed fight that followed, the commander of the Bastille was killed, अब बैस्टील के jail के आगे कुछ commander भी थे, जो इन कैदियों की देखरे करते थे, कहीं कैदी भागना जाएं, तो अब जो कैदी थे, वो इस भीड से, जो कैदी के commander थे, जो बैस्टील के commander थे, वो इस भीड से लड़ने लग गए थे, लेकिन भीड में, Armed fight में ये commander मारे गए, इस भीड ने commanders को मार डाला, and the prisoners was released, और prisoners जो कैदी थे, उनको release कर दिया, उनको छुडा लिया, दो, they were only seven in numbers, अब prisoners उनके तो हमें ये लग रहा है, पता नहीं, लाकों करोडों की संख्या में वहाँ पर prisoners जो है, वो कैद हो रखे होंगे, ऐसा नहीं था सिर्फ और सिर्फ उन prisoners की संख्या कितनी थी, साथ, seven prisoners थे, उनको लोगों ने छुडा दिया था, yet the best deal was hated by all, लेकिन सभी लोग जो common people थे, वो best deal से नफरत करते थे, hate करते थे, इतनी गिरना क्यों करते थे, because of, it stood for the despotic power of the king, अब जो ये word न, despotic पहले तो, इस word को समझ ये, despotic power को, that means, despotic का मतलब है, autocratic, tyrannical, या फिर निरंकुष्टा, या फिर absolute power, अब absolute power का मतलब क्या है, देखिए, ये लोग, best deal से इसलिए नफरत करते थे, क्योंकि इन्हें लगता था, कि जो ये best deal, jail है, ये king की निरंकुष्टा को दिखाती है, king की absolute power को दिखाती है, मतलब जब king का मन करता है, जिस भी इनसान को वो चाहे, वो इस prison में डाल सकता है, इसलिए लोगों को इस best deal से इतनी नफरत थी, the fortress was demolished, और इस prison को लोगों ने तोड़ दिया, demolish कर दिया, बिलकुल खतम कर दिया, तहश नहश कर दिया था, its stone fragments were sold in the markets to all those who wished to keep a souvenir of its destruction, देखिए, जो ये बैस्टील का जो ये jail थी, ये fortress थी, इसके stone fragments, मतलब जो इसकी इटे थी, उन तक को निकाल डाला था, लोगों ने, इट तक का भी नामों निशान नहीं छोड़ा था, और उन इटों को निकाल कर market में बेच दिया था, अब आप सोचेंगे, क्या इन्होंने market में पैसो के लिए बेचा था, क्या इसलिए बेचा ताकि वो एक destruction का souvenir रख सके, मतलब एक याद रख सके, सो इसका मतलब क्या है, कि जो fortress है, उसको demolish करके, इसकी एक-एक stone को market में इसलिए बेचा, ताकि उस destruction को यादगार चीज के तोर पर रखा जाए, एक reminder के तोर पर एक-एक इट को अपने पास रखा जाए next paragraph है, the days that followed, so more rioting both in Paris and the countryside, most people were protesting against the high price of bread 14th July के बाद, Paris में and Paris के आस-पास, जितने भी countryside थे, जो भी village के इलाके थे, उन सभी में हमें riots देखने को मिले, riots मतलब violent, noise, लोग अभी भी बढ़के हुए थे, तो हमें दोनों ही जंगया पर, countryside में भी, शहर में भी riots देखने को मिले, लोग protest कर रहे थे, for what, they were protesting against the high price of the bread, देखे हमारा जो staple food है, वो क्या है, wheat, rice, so इसी तरीके से, वहां का, France का जो staple food है, वो है bread, तो king ने क्या करा, कि जो bread है, इस पर भी tax लगा दिया था, और खाने पर tax लगा दिया, खाना जो है, वो बहुत महंगा हो गया था, in fact, जो इनका staple food है, वो इतना महं भी नसीब नहीं होता था, तो इसी लिए लोगों ने protest करना शुरू कर दिया था, and much later, when historians looked back upon this time, they saw it as the beginning of the chain of events, that ultimately led to the execution of the king in France, और बहुत सारे historians, जब इन history को पढ़ते हैं, French Revolution की, तो वो ये कहते हैं, कि ये जो revolution है, ये एक इस तरीके की chain है, जो revolution तब end हुआ, जब जो king थे France के, जब उनका execution हुआ, मतलब उनको फासी दी गई, put to death, execution का मतलब क्या होता है, put to death, तो जो king थे, उनको फासी दी गई, तब जाकर ये revolution, ये riots खतम हुए थे, though most people at the time did not anticipate this outcome, anticipate का मतलब क्या होता है, expect करना, हाला कि बहुत सारे लोगों ने तो इस चीज़ को expect ही नहीं किया था, कि last में जो king है, उनको execute कर दिया जाएगा, kiss king को, Lewis 16 को, how and why did this happen, अब हम आगे ये पढ़ेंगे कि ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे reason क्या था, अब हम पूरी story जानेंगे, तो आज का ये सिर्फ पार्ट था, introduction पार्ट, अब हम next वीडियो में main story को जानेंगे, आपको ये series, अगर आप चाहते हो, मैं continue रखू, तो आप मुझे comment section में जरूर बताईएगा, आपको ये आज का session कैसा लगा, please मुझे comment section में अपने reviews जरूर दीजिएगा, आप मेरे साथ, telegram group पर जुड़ना बिलकुल मत भूलना, and you can follow me on instagram as well, आप instagram पर directly मुझे dm कर सकते है अपने questions मेरे साथ रख सकते हैं, अपने doubts रख सकते हैं, thank you so much, this side Priyanka Gor, I wish you all the best, keep learning